दुर्योधन की माता गांधारी का विभा जब नेत्रहीन धतरास्ट के साथ हुआ था तब गांधारी ने अपने नेत्रहीन पती की तरह ही अपने आखो पर भी पट्टियां बांधली थी गांधारी का इतना बड़ा त्याग एक बड़ी ही कठोर तपस्या की तरह था और जब गांधारी के पुत्रों और पांडवों के बीच युद निशित हो गया था तब हर मा की तरह गांधारी ने भी उस नेत्रहीन रहने की तपस्या का फल अपने पुत्र दुर्योधन की सु निर्वस्त्र आएं वह उन्हें देखना चाहती है इस बात की खबर जब भगवान कृष्ण को पता चली तब वह तुरंत दुर्योधन के पास आए और उसे समझाते हुए बोले कि एक युवा पुत्र को अपनी माथा के सामने निर्वस्त्र जाते हुए शोगा नहीं देता ह और तुम्हारी माने तुम्हें पगेर वस्त्र के बुलाया है इसलिए कोई वस्त्र मत पहनो परन्तु एक केले के पत्ते से अपने कमर के नीचे के हिस्से को छुपा लो भगवान कृष्ण की यह बात दुर्योधन को भी सही लगी क्योंकि जिस माने उसे जन्म से आज तक यह नहीं देखा था वेह पहली बार उसे युआ अवस्त्र में निवस्त्र देखे यह बात ठीक नहीं है इसकारण वेह अपनी कमर में केले का पत्ता लपेट कर अपनी माता के सामने आ गया गया गान्धारी हो जाए परन्तु केले का पत्ता लपेटने के कारण दुर्योधन के शरीर का वह हिस्सा कमजोर रह गया था और भगवान श्री कृषिन ने भीम से दुर्योधन की कमर पर ही वार करके उसे घायल करवाया था गदा युद्ध में कमर के नीचे वार करना नियम के वरुद्ध हो होता है दुर्योधन की मिर्त्यू तभी हो सकती थी जब उसको बहुत खुशी के साथ बहुत बड़ा दुख मिले इसी लिए वह कई दिनों तक युद्ध भूमी में करहता हुआ पड़ा रहा था एक रात जब दुर्योधन का मित्र अश्वत्हामा आया और दुर्योधन के सामने पांच कटे सर रखकर बोला कि वह पांचो पांडवों का सर काटके लेके आया है तब दुर्योधन को बहुत खुशी हुई थी परन्तु जब उसे पता चला कि यह पांचो सर पांडवों के नहीं बलकि द्रौबदी के पांच पुत्रों के हैं तब उसे बहुत ज़ा खुशी और बहुत जादा दुख होने के कारण दुर्योधन को मृत्यु प्राप्थ हुई थी। परन्तु मरने से पहले दुर्योधन ने अश्वत्थामा से कहा था कि है अश्वत्थामा इतिहास इस बात को याद रखेगा कि दुर्योधन को भीमने नहीं बलकि झाल झाल